हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Sn Ki Pathshala पर। आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूं strong Roots, जो लिखा गया है APJ Abdul Kalam के द्वारा। पहला बात तो मैं बताऊं कि ये एक्चुअल strong Roots के नाम से नहीं है, इसका एक, इनका एक autobiography है Wings of fire, उसी से ये लिया गया है strong Roots. Strong Roots जो है एक्सट्रैक्टेड है, इसका मतलब समझ गए। अब इसको आपको समझना है कि strong Roots का मीनिंग क्या होता है, मैं पहले ही क्लियर कर दूं। तो बचपन में जो हमारे मन में भावनाएं पैदा की जाती हैं, या फिर किसी चीज़ को लेकर के सोचने की शक्ति होती है जो हमारी, या किसी चीज़ को समझने की शक्ति होती है जो हमारे अंदर, जो हमारी शिक्षाएं होती हैं, उन्हीं के बारे में बात किया जा रहा है। यहाँ रूट्स का मतलब जड़ नहीं है, पेड़ों के जो जड़ होते हैं वो नहीं है। यहाँ रूट्स का मतलब होता है हमारे बचपन में जो डेवलपमेंट होता है हमारे माइंड का, हमारे सोसाइटी को देख करके, हमारे समाज में रहने वाले लोगों को देख करके, अपने माता पिता से जो टीचिंग्स मिलती है उनको देख करके, उसी के बारे में बात की गई है। और APJ Abdul Kalam इसमें बताते हैं कि कैसे उनका डेवलपमेंट हुआ उनके अपने खुद के पिता के आचरण को, आचरण को समझ करके। तो इस चैप्टर को हम स्टार्ट करते हैं। पहले थोड़ा सा जानकारी लेंगे APJ Abdul Kalam के बारे में। इनका पूरा नाम है APJ Abdul Kalam, जिसको हम लोग फुल फॉर्म में अब्दुल फ़कीर जैनुल आबिदीन अब्दुल कलाम के नाम से जानते हैं। शॉर्ट क्वेश्चन में पूछ लिया जाता है कि APJ Abdul Kalam का नाम क्या है, तो इसे आप नोट कर सकते हैं। इनका जन्म 1931 ईस्वी में और इनकी मृत्यु 2015 में हुई थी। Was one of the pioneers. Pioneers का मतलब होता है अग्रिम या अग्रदूत या फिर नेता, ऐसा समझ सकते हैं जो आगे चलता है। तो जब एरोस्पेस इंजीनियरिंग की बात हो रही थी इंडिया में, जो आज इसरो के नाम से विख्यात है, तो उसकी शुरुआत जब हुई थी तो उसमें ये पायोनियर माने जाते हैं, मतलब अग्रिम, अ, माने जाते हैं। ठीक है, एरोस्पेस का मतलब क्या होता है कि branch of technology related to space, ऐसा टेक्नोलॉजी का ऐसा ब्रांच जो स्पेस से जुड़ा होता है, जिसमें स्पेस के अभियान, रिसर्च वगैरह सब होते हैं। आप इसमें समझ सकते हैं कि APJ Abdul Kalam को मिसाइल मैन के नाम से क्यों जाना जाता है, ये भी एक रीज़न है। एरोस्पेस से आप इसको समझ सकते हैं। For a major part of his life, यानी कि अपने जीवन के, अ, बहुत त्यात, यानी कि बड़े भाग में, he work as a scientist in India, Indian space programs. Indian space programs जो होते थे, यानी कि इंडिया से जाने वाले जो भी स्पेस प्रोग्राम्स हैं, मिसाइल्स वगैरह हैं, उनके बारे में, तो इन्होंने अपने लाइफ के सबसे बड़े पार्ट को बोल सकते हैं, मतलब most of the part of his life इन्होंने इसमें दिया, इसको समझने में और इसको डेवलप करने में। Some of his famous works are, इनके कुछ जो फेमस वर्क्स हैं वो कौन-कौन से हैं, तो इंडिया, अब टाइम दिए हैं 2020, यानी कि 2020 का इंडिया। फिर है, अ, इग्नाइटेड माइंड। इग्नाइटेड का मतलब होता है प्रज्वलित, ठीक है, प्रज्वलित माइंड का मतलब होता है दिमाग। इसका मतलब दिमाग में उठने वाली भावनाएं या फिर उठने वाले ध्वनि तरंग जो हमें आगे डेवलप होने के लिए आगे बढ़ाते हैं। Wings of fire, ये इनकी खुद की autobiography है। He was the president of India from 2002 to 2007, यानी कि ये केवल एरोस्पेस इंजीनियरिंग के एक साइंटिस्ट नहीं थे, बल्कि ये हमारे देश के प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं 2002 से 2007 तक। ये भी नोट करने वाली बात है। तीन क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट यहाँ से बनेंगे, पहला इनका नाम क्या था पूरा, वो आपको याद रखना है। दूसरा Strong Roots कितने किसने लिखा है और इनके कुछ फेमस वर्क्स और इनके प्रेसिडेंट का काल कौन सा था, इसको आप चार बन गए एक्चुअली, तो आप इसे याद रखें। अब थोड़ा सा हम समझते हैं कि इसमें क्या दिखाया गया है, जो थोड़ा सा एक्सट्रैक्ट दिया हुआ है एक समरी टाइप में कि इस चैप्टर में जो हम पढ़ने वाले इसमें क्या मिलता है। तो Strong Roots is an extract from doctor Kalam's autobiography Wings of Fire. अब देखिए यहाँ पर Wings of Fire से हमें क्लियर नहीं होता है कि ऐसा पंख जिसमें आग लगी हो, ऐसा कुछ हो सकता है क्या। तो एक बात समझ रखिएगा, विंग्स का मतलब होता है पंख और फायर मतलब होता है आग। तो आप देखे होंगे रॉकेट को, जब रॉकेट उड़ता है तो क्या निकलती है, आग नीचे तरफ निकलता है, फिर धुआं निकलता है और उसके बाद वो ऊपर उड़ जाता है, तो उसमें विंग्स लगी होती है। तो यहाँ बात एक्चुअली में किसकी हो रही है, अगर हम समझना चाहें तो, तो यहाँ बात एक रॉकेट की हो रही है। उसके बाद है इन दिस एक्सट्रैक्ट, यानी कि इस पार्ट में जो हम पढ़ने वाले उद्धरण में जो आगे दिया जा रहा है स्टोरी, उसमें he talks about his childhood in in his home town. Home town का मतलब होता है अपना घर जहाँ पर उनका था, उस जगह का बात कर रहे हैं, उस शहर का बात कर रहे हैं, और अपने बचपन के बारे में बात करते हैं इस सॉरी इस स्टोरी में। The piece presents a delightful sketch of the author's early life. तो पहला बात याद रखिएगा कि डिलाइटफुल का मतलब होता है आनंददायक। तो ये जो एक्सट्रैक्ट दिया गया है, ये जो उद्धरण दिया गया है, इस यह क्या प्रेजेंट करता है, एक डिलाइटफुल स्केच। स्केच का मतलब होता है बातों से एक चित्र खींच देना। जब हम इसको पढ़ेंगे ना तो ऐसा फील होगा कि जैसे हमारे सामने एक मूवी चल रही है और उसमें हमको वो कैरेक्टर्स दिखेंगे। तो आप इसे ध्यान से सुनने की कोशिश करिए और समझने की कोशिश करिए कि आपके सामने क्या क्या होता है। आंख बंद करके आप इस स्टोरी को सुन सकते हैं और अच्छे से लर्न भी कर सकते हैं। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं और आज देखते हैं आगे। <clears throat> उसके बाद है authors early life. Early life का मतलब होता है उनके अर्ली लाइफ का, जब वो छोटे थे तब के बारे में बात हो रहा है। And the development of his spiritual growth, इसी की बात मैं कर रहा था। Strong Roots का मतलब क्या हुआ कि इनका स्पिरिचुअल ग्रोथ, इनके माइंड का डेवलपमेंट जो था वो कैसे हुआ था बचपन में, वो पूरा इस चैप्टर में आपको मिलने वाला है। अब हम चलते हैं स्टोरी की तरफ। स्पिरिचुअल का मतलब तो आपको पता ही होगा, अध्यात्म होता है। I was born in a middle class Tamil family in the island town of Rameswaram in the erstwhile Madras state. पहला जो सेंटेंस है इसका मीनिंग है कि I was born, मेरा जन्म हुआ था एक मिडिल क्लास मध्यम वर्गीय तमिल परिवार में, जो आइलैंड टाउन, आइलैंड मतलब होता है द्वीपीय टाउन, टाउन माने शहर, जो रामेश्वरम का शहर था। अर्स्टवाइल का मतलब होता है पहले, मद्रास स्टेट में, ठीक है। My father Zainul Abidin had neither much formal education और nor much wealth. Despite these disadvantages, he possessed great innate wisdom and the true generosity of spirit. ये कहते हैं कि मेरे पिता जो जैनुअल आबिदीन है, यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि APJ Abdul Kalam के पिता का नाम क्या था, शॉर्ट क्वेश्चन के लिए। तो जो मेरे पिता थे उनको ना ही ज़्यादा एजुकेशन मिला था, फॉर्मल एजुकेशन मिला था, बस नॉर्मल जिसको हम कहते हैं गांव में स्कूल लेवल पर जैसे पढ़ाई होती है उस टाइप की।
और नहीं इनके पास बहुत ज़्यादा धन था, फिर भी डिस्पाइट मतलब होता है इसके अतिरिक्त, फिर भी क्या था, दिस डिसएडवांटेजेस इन, इसका मतलब याद रखिए कि इनको कुछ नहीं मिला। एडवांटेज का मतलब होता है लाभ, और इनको लाभ किसी चीज़ का नहीं मिला, फिर भी क्या करते हैं, ही पोजेस्ड, पोजेस का मतलब होता है ग्रहण करना, ग्रेट, इनेट का मतलब होता है आंतरिक, जो हमारे मन में हो, इनेट विजडम का मतलब होता है बुद्धि, and a true generosity of spirit. Generosity का मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब होता है दरिया दिली, उदारता। इनको बहुत कुछ शिक्षा नहीं मिली थी, नहीं इनको बहुत सारा इनके पास धन था, लेकिन फिर भी ये क्या थे, इतने उदार और दयालु थे, और इनकी बुद्धि इतनी तीव्र थी कि APJ Abdul Kalam स्वयं कहते हैं कि मेरे पिताजी जो थे उनके अंदर एक अलग टाइप का ही विजडम देखने को मिलता था उनको। अगला समझने की कोशिश करते हैं। डिस्पाइट, डिस <clears throat> हो गया, he had an ideal helpmate, ideal helpmate in my mother Ashi Amma. इनके मम्मी का नाम आशी अम्मा है, ये भी याद रख सकते हैं आप। अब याद रखिएगा कि he had an ideal, ideal का मतलब क्या होता है, हुँ? जिसको हम सब कुछ मान लेते हैं, जो हमेशा हमारी बातों को समझने की कोशिश करता है। तो उनकी एक हेल्पमेट थी, माने हर एक कार्य में उनके सहायक बनने वाली कोई थी। उनका नाम था क्या, आशी अम्मा, जो मेरी माता थी। I do not recall the exact number of people she fed every day. मुझे याद नहीं आता, मैं याद नहीं कर पाता कि एग्जैक्ट नंबर ऑफ पीपल, माने कितने लोग एक्चुअल में वो डेली खिलाती थी। But I am quite certain, लेकिन मैं एकदम सर्टेनली यानी कि सही रूप से कह सकता हूँ कि that far more outsiders ate, कि ज़्यादा बाहर वाले लोग खाते थे विथ अस, हम लोगों के साथ, than all the members of our own family put together. अगर मैं अपने पूरे परिवार के जितने लोग थे उन सबको जोड़ लूँ और उन तब उनसे कंपैरिजन करूँ तो जो लोगों को वो बाहर वाले लोग खिलाती थी उनकी संख्या हमारे परिवार के लोगों की संख्या से भी ज़्यादा थी। बट मुझे वो नंबर्स याद नहीं कि कितने लोगों को खिलाती थी, इसमें बताते हैं, वो क्लियर होगा I think. My parents were widely regarded as an ideal couple. मेरे जो पेरेंट्स थे उनको कैसा माना जाता था, एक आइडियल कपल के रूप में, यानी कि एक ऐसे कपल जिनमें कुछ कमी भी नहीं, कुछ भी कमी ना हो, आइडियल थे वो। My mother's lineage was the more distinguished, one of her forebears having been bestowed the title of Bahadur by the British. याद रखिएगा लिनेज का मतलब होता है वंश या पूर्वज। तो मेरे माँ के एक पूर्वज थे, ठीक है, उनको वो प्रसिद्ध थे या विख्यात हुए थे। क्यों हुए थे उसका रीजन बता रहा है कि one of her forebears, forebears का मतलब भी होता है पूर्वज, एंसेस्टर, हैविंग बीन बेस्टोएड, उनको क्या किया गया था कि उनको दिया गया था। बेस्टोएड का मतलब होता है प्रदान किया जाना, द टाइटल ऑफ बहादुर, बहादुर का टाइटल उनको प्रदान किया गया था बाय द ब्रिटिश। उसमें चूंकि ब्रिटिश लोग हमारे इंडिया में राज करते थे, आपको पता ही है टाइमिंग, तो उनको उनकी माँ के कोई एक पूर्वज थे, उनको बहादुर नाम की उपाधि दी गई थी और इससे सम्मानित किया गया था।
ठीक है, और इस नाम से वो प्रसिद्ध हो गए थे। आगे बढ़ते हैं। I was one of many children, मैं था बहुत सारे बच्चों में से एक। A short boy with rather undistinguished looks, एक ऐसा बच्चा जो छोटा था जो अनडिस्टिंग्विश्ड लुक था, मतलब उसका लुक जो दिखा, अगर उसको हम देखें तो वो हमको कहीं तरह से अच्छा विख्यात टाइप में ना दिखे। उस समय सही बात है कि आज जो APJ Abdul Kalam इतने प्रसिद्ध हैं, अगर उनको उस समय आप देख लेते तो आप नहीं कहते कि आगे जाकर कुछ बनेगा, क्योंकि ये सही में वो उतने डेवलप नहीं थे, उतने फेयर, सुंदर, हैंडसम, ये सब नहीं कह सकते उनको हम। लेकिन ध्यान से रखिए कि अभी एक्चुअल जो हमारी सुंदरता है, हमारी बुद्धि है, वही चीज़ क्या है, हमारे मन से आती है, न कि हमारे ऊपरी स्वभाव से और ऊपरी आवरण से। ठीक है। <clears throat> Born to tall and handsome parents, जो मेरे पेरेंट्स थे वो कैसे थे, टॉल और हैंडसम थे, बट मैं वैसा नहीं था। मेरे जो कैरेक्टरिस्टिक्स थे वो उनके जैसे नहीं थे, मैं उनके जैसा नहीं दिखता था, मैं उत-, उतना सुंदर नहीं था। We live in our ancestral house, we live in our ancestral house, हम लोग अपने पूर्वजों के घर में रहते थे। एंसेस्ट्रल का मतलब पूर्वज, एंसेस्ट्रल मतलब उनसे जुड़ा होगा ancestral. Which was built, uh, built in the middle of nineteen century, जो लगभग 19वीं सदी के मध्य में बनाया गया था, उस घर में हम लोग रहते थे। It was a fairly large पक्का हाउस। यह कैसा था, एक लार्ज माने बड़ा पक्का हाउस था, माने सीमेंटेड हाउस था, समझ सकते हैं आप। Made of limestone and bricks, जो बना था चूना पत्थर से और ब्रिक माने ईंटों से। On the mosque street in Rameswaram, जो कहाँ था, जो मॉस्क का मतलब होता है, मॉस्क का मतलब मस्जिद का जो रास्ता था रामेश्वरम का, वहीं पर ये घर था। My father, sorry, my austere father used to avoid all inessential comforts and luxuries. मेरे कठोर, या फिर यहाँ पे ये भी कह सकते हैं कि साधारण, मेरे पिताजी क्या थे, ऑस्टर थे, साधारण थे लेकिन कठोर थोड़े से मान सकते हैं हम उनको, हालांकि इसमें उतना नहीं दिखाया गया, ठीक है। माई ऑस्टर फादर, मेरे साधारण से पिताजी जो थे वो यूज टू अवॉइड, वो अवॉइड कर देते थे, अनदेखा करते थे किस चीज़ को, इन इसेंशियल। इसेंशियल मतलब होता है आवश्यक, और इन इसेंशियल मतलब जो चीज़ आवश्यक नहीं थी, जैसे कि बिना काम की चीज़ों को वो अपने पास नहीं रखते थे और बिना काम का वो खर्च भी नहीं करते थे। तो कंफर्ट्स एंड लग्जरीज का मतलब होता है आराम और विलासिता के जीवन को वो अवॉइड करते थे, माने उसे अनदेखा करते थे। उनके अनुसार मेहनत ही सब कुछ थी। However all necessities were provided for, लेकिन फिर भी अगर मैं बात करूं तो मुझे जितनी चीज़ों की आवश्यकता होती थी, जिनकी आ, मतलब ज़रूरत होती थी मुझे, वो मुझे प्रोवाइड कर दिए जाते थे। इन टर्म्स ऑफ फूड, जैसे कि खाना हो गया, मेडिसिन, क्लोथिंग, दवाइयाँ हो गई, कपड़े हो गए, इसमें कोई कमी नहीं थी। और लेकिन वो क्या कहते थे कि लग्जरियस थिंग्स के लिए मैं आपको पैसा नहीं दूंगा।
आगे बढ़ेंगे। In fact I would I would say mine was a very secure childhood materially and emotionally. इसके अतिरिक्त मैं आपको ये कह सकता हूँ कि मेरा जो चाइल्डहुड था वो काफ़ी सिक्योर था। सिक्योर का मतलब क्या होता है कि काफ़ी अब सिंपली कह सकते हैं कि जिस बच्चे को बहुत ज़्यादा घूमने फिरने की आज़ादी ना हो उसको कह सकते हैं कि सिक्योर लाइफ था। वो उनको सब चीज़ प्रोवाइड की जाती थी, लग्जरियस थिंग प्रोवाइड नहीं किया जाते थे, कहीं भी इधर से उधर भटकने की आज़ादी नहीं थी उन्हें, तो उनका लाइफ सिक्योर हो गया था। मटेरियली एंड इमोशनली। मटेरियल्स का मतलब होता है ऐसा चीज़ जो मटेरियल्स भौतिकवाद को दिखाता है, जैसे कि विलासिता का जीवन जीना, बिना देखे पैसे खर्चे करना, कोई भी चीज़ बेकार का कर लेना, और इमोशनली भी साथ में, है ना, इमोशनली भी मेरे जो ये था उसको सिक्योर माना गया है। <clears throat> I normally ate with my mother. मैं आ, क्या था कि अपने मम्मी के साथ साधारण रूप से खाता था। सिटिंग ऑन द फ्लोर, मैं ज़मीन पर बैठ करके, ऑफ द किचन. तो किचन माना होता है रसोई घर। तो नॉर्मली अगर मेरी बात की जाए तो मैं अपने मम्मी के साथ किचन के जो घर, किचन रूम जो था मेरा, रसोई घर, उसके ज़मीन पर बैठ करके मैं सतह पर बैठ करके खाता था। She would place a banana leaf before me, और वो मेरे सामने क्या रखती थी, एक बनाना की पत्ती रखती थी। आपको पता ही है कि केला के पत्तों पर हम लोग खाना खाते हैं, साउथ इंडिया में बहुत फेमस भी है। On which she then ladle rice, जिस पर वो क्या करती थी कि लेडल का मतलब होता है डाल देती थी, राइस मतलब होता है आपको वैसे ही पता है चावल। एंड एरोमेटिक सांबर, एरोमेटिक का मतलब क्या होता है, सुगंधित, फ्रेगनेंट, ऐसा सांबर जो थोड़ा सेंटेड हो, बहुत सुंदर स्वादिष्ट, मतलब एक्चुअली सिंपली कहेंगे कि बहुत सुंदर दाल आप मान लीजिए, जब बनती है छौंक लगाया जाता है, उसको छौंका जाता है तो कितना मस्त लगता है उसका सेंट, उसी की बात की जा रही है। A variety of sharp home made pickle, और ऐसा पिकल जो शार्प था। शार्प का मतलब क्या हो गया, जब आप खाएं तो मतलब थोड़ा तीखा लगे ज़्यादा। होममेड पिकल का मतलब समझते ही आप, घर में जो अचार बनाए जाते हैं उसकी बात की जाती थी। वेराइटी ऑफ का मतलब होता है विभिन्न प्रकार के। And a dollop of fresh coconut chutney, और साथ में क्या होते थे कि फ्रेश कोकोनट चटनी की बात की जा रही है। मुझे परोसती थी मेरी मम्मी। अ डॉलप का मतलब अगर याद करना है तो बड़ा टुकड़ा, है ना, चटनी डालती थी। लैडल का मतलब हो गया, अगर याद रखना है तो, तो करछुल भी आप याद रख सकते हैं। तो यहाँ तक तो इनके बारे में बात हो रही है कि इनके पिताजी कौन थे, कैसे थे, इनका बचपन कैसा था, साथ में इनकी मम्मी का स्वभाव है कैसा था, इनका घर कहाँ था, इन सब की बात की गई है यहाँ पर। किस टाइप के व्यंजन खाते थे ये लोग, इनकी इसकी बात की गई है। आगे हम लोग जब पढ़ेंगे तो इसमें हमें बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। अगली वीडियो में हम बात करेंगे इसके ऊपर जितने भी आगे बचे हुए हैं पार्ट हैं, मतलब नेक्स्ट वीडियो में मैं पूरा कंप्लीट कर दूंगा स्टोरी को, लेकिन आज के लिए मैं इतना ही रखता हूँ। अ, मिलेंगे जल्द ही एक नई वीडियो में, नए वे से आपको मैं समझाऊंगा इसको। और आपको कोई भी अगर डाउट हो या आप कुछ पूछना चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में लिखकर मुझे बता सकते हैं।
क्योंकि जब मैं नया वीडियो इसका लाऊंगा तो उसमें आपको ये पूरा स्टोरी कवर कर लूँगा और वहाँ पर आप अच्छे से समझ जाएंगे कि किस टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं। वहाँ पर मैं इसके बारे में भी बात करूँगा। चलिए मिलते हैं, चलिए टेक केयर, अपना ख्याल रखें, जय हिंद।